आप ऐसे रनिंग कर सकती हैं इदि आप विगनर हो तो शुबह से आम 30 मिल्ट रनिंग करो उसने आपने भूथ ही फादा हो जागा रनिंग करो उच्छे से एज रेनिंग कर जगती हैं कोई मोट्टा हो या पतला हो आपने शुरुवात में ऐसी रेनिंग करनी है जैन साथियो मैं कोच सुमीत दलाल एनाइस कोच मैं आपको बताऊँगा कि रेनिंग का सुरुवात कैसे करया जाए काफी बच्चे प्रोगलुस में आ जाती है जो रेन पर पहले शुरुवात में ही काफी बच्चे नए बच्चे क्या करते हैं जो पुराने बच्चे हैं करीबन उन्होंने दो-तीन महीने होगे रमीं करते हैं उनके साथ में बगने कोशिज करते हैं इसकार उनको इंजरी के चांज बढ़ जाता है जो बड़ी पर लोड़ होग करेंगे उससे हमारे पैरों की कपश की लेवल बढ़ जाएगी और फिर आगले दिन दस राउंड फिर ऐसा ही फिर भागना शुरू बरेगे शुरूगात के करीबन दस दिन पंदरा दिन हमें स्लो स्लो ररनिंग करेंगे 20 से 30 मिट ररनिंग सुबह शाम ररनिंग करेंगे ड़िसे हमारी फैटनस लीवल अच्छी हो जाएगी फैटनस लेवल अच्छी होगी तो हमारी पर्समेंस भी आएगी उसी से हमारे पेरों की जो हैं products like a एक यह उच्छों करेंगे हम तो मैं कोई भीन ाई पन्यों और रोगा शुको यह सब से पहले है कि 20-30 मिनिट रनिंग करनी है करीबन दस से पंदरा दिन फिर उसके बाद कोई भी वर्काउट करोगो आप आपको इंजरी नहीं आएगी और सबसे मैं है कि आपने रनिंग तो कर रहे है उसके साथ साथ में आपको एवीशी ड्रिल्स करनी है ताकि आपको काफी तक मदद मिलेगी अगर आप सवरवात में काफी विगनर है तो आपको पेन हो जाएगा पैरों में दर्द शुरू हो जाएगा इसलिए आप लोंग रनिंग करें और स्ट्रेचि करें आपको वर्काउट शुरूर नहीं करना है किसी भी यह लोंग रनिंग ज्यादा लोंग रनिंग भी नहीं है काफी बच्चे नए बच्चे क्या रहे हैं शुरुआत में और करीबं 10-12 किलोमेटर लोंग रनिंग कर दी उससे भी इंजरी हो जाएगी आपने शुरुआ कि अलुए थालुआ लोंग अनुरूर नहीं शुरुआत में बच्चे कर दो जाएगी जाएगी नहीं है वर्काउट कि दोने को वाएगी नहीं हैं कि दो